हेलो गाइस, आज अपन देखेंगे अपामार्ग के बारे में। अपामार्ग का botanical name Achyranthus aspera और इसकी family है एमेरेंथेसी। अपामार्ग को पढ़ने से पहले अपन थोड़ा सा देख लेते हैं। अपन ने पिछले वीडियो में बात करी थी ras panchak को कैसे ईजिली याद करें। तो अपन ने ras panchak को उनके प्रधान रस और उनके वीर्य और विपाक के हिसाब से कैटेगराइज किया था और उनको अपन ने देखा था। तब फिर अपन को चरक संहिता के सूत्र स्थान के छब्बीसवें अध्याय में उन प्रधान द्रव्यों के संस्थान के अकॉर्डिंग dosh karma दे रखे हैं, तो उनको याद करना है। लेकिन आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि उनको याद करने के बाद कभी-कभी आपको, वैसे मोस्टली तो आपको सेम मिल जाएंगे, लेकिन कहीं-कहीं पे आपको डिफरेंसेस मिलेंगे। तो आचार्यों ने स्पष्ट ही कह दिया है, किंचित रसेन कुरुते कर्म वीर्येण चापरम द्रव्यम गुणेन पाकेन प्रभावेन चापरम। मतलब कभी द्रव्य जो रहता है अपनी क्रिया रस से करता है, कभी गुण से करता है, कभी वीर्य से करता है, कभी विपाक से करता है और कभी प्रभाव से करता है। तो आज अपन जो द्रव्य अपामार्ग पढ़ने वाले हैं उसमें कहीं कहीं पे डिफरेंसेस आएंगे, तो मैं वो आपको बता दूंगा, तो उसमें आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है। वैसे मोस्टली पॉइंट्स जो रहते हैं वो रसों की प्रधानता के अकॉर्डिंग मैच हो जाते हैं, लेकिन कहीं कहीं पे डिफरेंसेस आते हैं वो आपको बता दूंगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। अपन ने देख लिया कि अपामार्ग का botanical name है Achyranthus aspera, इसकी family है एमेरेंथेसी। और ras panchak को हम पिछले वीडियो में देख चुके हैं। अपामार्ग का ras panchak था L R T four three two, मतलब इसमें गुण है लघु रूक्ष तीक्ष्ण, विपाक है इसका कटु, रस है इसका कटु और वीर्य है इसका उष्ण। अब देखते हैं हम उसके पर्याय के बारे में। तो मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि पर्याय आप इंपॉर्टेंटली देखिएगा, उससे आप उसके स्वरूप को आराम से लिख सकते हैं। तो देखिए अपामार्ग को अपामार्ग इसलिए कहते हैं क्योंकि वो दोषों का संशोधक होता है। उसको शिखरी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी पुष्प मंजरियाँ और इसके फल जो रहते हैं एकदम शिखर पे एकदम ऊपर लगते हैं। अधः शल्य बोलते हैं क्योंकि इसके अधोमुख कंटक रहते हैं दोनों तरफ। प्रत्येक पुष्पा इसको इसलिए कहा जाता है क्योंकि इसके अधोमुख पुष्प रहते हैं। और खर मंजरी इसलिए कहते हैं क्योंकि इसकी पुष्प मंजरी खर रहती है। और इसकी दो प्रकार की जातियां पाई जाती हैं, श्वेत जाति और रक्त जाति। तो देख सकते होंगे आप अपामार्ग। अब बात करते हैं हम इसके स्वरूप की। तो ये एक छुप है, अपामार्ग का छुप है एक से तीन फुट ऊंचा। अब आपको फोटो में दिख रहा होगा इसकी सरल कांड रहती है, एकदम शाखायुक्त कांड रहती है और सरल रहती है। उस, उसके बाद हम बात करते हैं इसके पत्रों की। तो अपत्र इसके अंडाकार अभिलटवाकार रहते हैं। इसकी पुष्प मंजरियां लगभग एक फुट ऊंची रहती है, सफ़ेद गुलाबी रंग की रहती है। इसमें अधोमुख पुष्प रहते हैं, तभी इसको हमने प्रत्यक पुष्पा कहा था। और इसके वृंत पत्रक गुलाबी रंग के कांटेदार और लटवाकार रहते हैं। और इन्हीं कंटकीय वृंत पत्रक और तीक्ष्ण अग्र परिपुष्प, मतलब परिपुष्प के आगे का भाग तीक्ष्ण होने से और कंटकीय वृंत पत्रक होने से ये इसके फल जो रहते हैं कपड़ों पर चिपक जाते हैं और हाथ में भी गड़ जाते हैं। अपामार्ग के फल जब पक जाते हैं तो उनके भीतर से एक चावल के समान दाने निकलते हैं, जिसको अपामार्ग तंडुल कहा जाता है।
तो अब बात करते हैं दोष कर्म और आमयिक प्रयोग की। तो ये उष्णवीर्य होने से कफवात शामक होता है, तो कफवात शामक होता है तो ये प्रयोग आमयिक प्रयोग इसका हो जाएगा, कफवातज रोगों में प्रयुक्त होता है। तो मैं आपको एक चीज़ ज़रूर बताना चाहता हूँ कि अगर आप इन दोष कर्म और आमयिक प्रयोग को इस तरीके से टेबुलर फॉर्म पर लिखेंगे तो शायद आपके लिए एग्जाम के लिए बेनिफिशियल हो, क्योंकि एग्जामिनर, मेरा पर्सनल व्यू आपको बता रहा हूँ कि एग्जामिनर तभी अच्छे मार्क्स देता है जब उसको ज़्यादा मेहनत ना करनी पड़े। जहाँ उसको थोड़ी सी भी मेहनत करनी पड़ेगी तो वो आपको नंबर नहीं देगा, ऐसे ही थोड़े बहुत नंबर दे करके आगे बढ़ जाएगा। इसीलिए मैं आपको एक सजेशन देना चाहता हूँ कि जब भी आप एग्जाम में उनके दोष कर्म और आमयिक प्रयोग लिखें तो इसको टेबुलर फॉर्म में लिखें ताकि एग्जामिनर को पढ़ने में भी आसानी हो और अच्छी तरीके से आप अपनी चीज़ों को एक्सप्रेस कर सकें। तो दोष कर्म में देखा उष्णवीर्य होने से ये कफवात शामक था, तो कफवातज रोगों में प्रयोग हो। अब बात करते हैं इसकी बाह्य संस्थान की, तो ये शोथ हर है, वेदना स्थापन है और व्रण शोधन है। तो शोथ में इसका लेप प्रयोग किया जाता है और वेदना और व्रण में इसके स्वरस का प्रयोग किया जाता है। अब बात करते हैं इसकी पाचन संस्थान की, तो जैसे कि मैंने आपको बताया था कि आप सूत्र स्थान के छब्बीसवें अध्याय में देखिएगा तो उसमें संस्थान के अकॉर्डिंग देखिएगा पाचन संस्थान में रोचन, दीपन और पाचन है। तो रोचन, दीपन और पाचन है तो आपको इजीली समझ में आ रहा होगा कि ये अरुचि, अग्निमंद, आदमान वगैरह में प्रयोग होगा। उसके बाद रक्त व संस्थान की बात करेंगे तो कटु रस के अकॉर्डिंग ही ये हृदय है और रक्त शोधक है, तो हृदय है तो रक्त हृदय के रोगों में और रक्त शोधक है तो रक्त विकारों में। उसके बाद श्वसन संस्थान में तो ये भी कटु रस के अकॉर्डिंग है, तो कफ निसारक होने से ये श्वास कास वगैरह में प्रयोग होगा। अब जब हम इसके मूत्र वह संस्थान की बात करेंगे तो मूत्र वह संस्थान में ये कटु रस की प्रधानता से मूत्र संग्रहणीय होना चाहिए था, लेकिन यहाँ पर ये मूत्रल है। अब जो हमने शुरू में बात करी थी कि मतलब हमेशा वो रसों की प्रधानता के अकॉर्डिंग काम नहीं करता है, उस चीज़ का एग्जाम्पल यहाँ पर है कि मूत्र वह संस्थान में अगर वो रस के अकॉर्डिंग काम करता तो अगर कटु रस की प्रधानता होती तो इसको मूत्र संग्रहणी होना चाहिए था, ना कि मूत्रल होना चाहिए था। और अगर अपन विपाक के हिसाब से देखें तो कटु विपाक जो रहते हैं वो मल और मूत्र को बांधने वाले रहते हैं, लेकिन ये मूत्रल है। उसके बाद अगर अपन गुण के हिसाब से देखें तो लघु और रुक्ष होता है, तो लघु और रुक्ष वात को बढ़ाने वाले होते हैं और वात का गुण क्या रहता है, अविष्टम्भी, मतलब वो मल और मूत्र को बांधने वाला होता है। तो यहाँ पर ये वीर्य के अकॉर्डिंग काम कर रहा है, इसका उष्ण वीर्य होने से ये मूत्रल होता है और अश्मरी नाशक होता है। तो ये किसमें काम आएगा, बस्ती शोथ में और अश्मरी में। उसके बाद त्वचा व संस्थान की बात करेंगे तो जो त्वचा व संस्थान में फिर से ये प्रधान रस कटु के अकॉर्डिंग काम कर रहा है, कुष्ठग्न और कंडुग्न, तो कुष्ठग्न होने से ये कुष्ठ रोगों में, चर्म रोगों में और कंडुग्न होने से वर्ण विकारों में प्रयोग होता है। सातवीं में ये कटु पौष्टिक है और विषग्न है, तो दौर्बल्य और विस्मय। अब हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स की, जो अगर आप एग्जाम में लिख देते हैं तो एग्जामिनर के ऊपर तो आपका अच्छा इंप्रेशन पड़ेगा ही, और आपको ये इनके बारे में जानकारी होना अत्यंत आवश्यक भी है।
तो चलिए बात करते हैं कि कर्णशूल में अपामार्ग क्षार सिद्ध तैल का प्रयोग किया जाता है। अगर आपको कानों में दर्द है तो अपामार्ग क्षार सिद्ध तैल का प्रयोग किया जाता है। नस्य शिरोविरेचन में अपामार्ग तंडुल को सर्वोत्तम माना गया है। मुंह के अगर छाले हो गए हैं आपको तो पत्तों का रस छालों में लगाया जाता है। सांप, बिच्छू, जहरीले कीड़ों के काटने पर अपामार्ग के पत्तों का ताज़ा रस निकल लगा लें वहाँ पर, या फिर रस को दो चम्मच की मात्रा में दिन भर दिन में दो बार पिलाने से विष का असर तुरंत ही खत्म हो जाता है। स्वप्न दोष में अपामार्ग की मूल का चूर्ण और मिश्री, इन दोनों को बराबर की मात्रा में पीस लें। उसके बाद एक चम्मच की मात्रा दिन में तीन बार डेढ़ हफ्तों तक सेवन करने पर स्वप्न दोष से आराम मिलता है। तो चलिए अब बात करते हैं सबसे इम्पोर्टेंट पॉइंट की। आचार्य चरक ने सूत्र स्थान के 25वें अध्याय यजः पुरुषी अध्याय में कहा है प्रत्येक पुष्प शिरोविरेचना नाम, मतलब नस्य शिरोविरेचन द्रव्यों में अपामार्ग प्रत्येक पुष्प को सर्वश्रेष्ठ कहा गया है। तो इसका कारण ये है कि शिरोविरेचन यानी कि नस्य को नासिका से दिया जाता है और नासिका को सिर प्रदेश का द्वार कहा गया है। और आचार्य चरक ने कहा है कि यद उत्तम अंगम अंगा नाम शिरस्तदभिधीयते, शरीर का उत्तम अंग सिर को माना गया है तथा इस सिर का स्वस्थ रहना अत्यंत आवश्यक है। तो इस सिर को स्वस्थ रखने के लिए शिरोविरेचन द्रव्यों का प्रयोग किया जाता है और प्रत्येक पुष्प यानी कि अपामार्ग उस शिरोविरेचन द्रव्यों में सर्वश्रेष्ठ है, इसीलिए आचार्य चरक ने कहा है प्रत्येक पुष्प शिरोविरेचना नाम। और इसीलिए आचार्य चरक ने चरक संहिता के सूत्र स्थान के द्वितीय अध्याय का नाम ही अपामार्ग तंडुली अध्याय रखा है, जो कि शिरोविरेचन द्रव्यों में सर्वश्रेष्ठ है। अब अपामार्ग का एक श्लोक देख लेते हैं। अपामार्ग सरस तीक्ष्णो, मतलब अपामार्ग के गुण है सर और तीक्ष्ण। दीपनस तिक्तकः कटु, अपामार्ग दीपन का कार्य करता है, तिक्त और कटु इसके रस हैं। पाचनो रोचनस, पाचन और रोचन का भी कार्य करता है अपामार्ग। छर्दि कफ मेदो अनिलापह, मतलब छर्दी रोग, कफ, मेद और अनिल मतलब वायु का हरण करने वाला होता है। निहंती हृद्रुज आदमान कंडु शूल उदर अपची, मतलब हृदय रोग, आदमान, कंडु, शूल और उदर रोगों का हरण करने वाला होता है। इसके vishisht yog बताए गए हैं अपामार्ग क्षार तैल और ज्योतिष्मती तैल। prayojya ang है इसका पंचांग और इसका तंडुल, और इसकी मात्रा है मूल चूर्ण की मात्रा रहती है तीन से पाँच ग्राम, अपामार्ग क्षार की मात्रा है आधा से एक ग्राम और स्वरस की मात्रा है दस से बीस M L. Thank you for listening.